नमस्कार दोस्तों, जुलाई का महीना आ गया है और तीन महीने हो गए आप लोगों के लास्ट वीडियो दिए और उस वीडियो में मैंने आप लोगों से बात करी थी कि अभी gold में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए क्योंकि gold यहाँ से करेक्ट हो सकता है। तो जिस तरीके से gold करेक्ट हुआ और अभी फिलहाल यहाँ पे आकर के रुका है, जो कि चल रहा है इस समय प्रेजेंट मार्केट में अट्ठावन हज़ार तीन सौ पैंतालीस की प्राइस। तो दोस्तों अभी फिलहाल gold में क्या करना चाहिए हम लोग बात करेंगे आने वाले तीन महीनों के लिए, फिर दोबारा से हम लोग एक नई वीडियो बनाएंगे। दोस्तों अगर हम लोग gold की बात करते हैं तो इंडिया में gold और रियल एस्टेट एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है जो कि हमें एट द एंड रिटर्न निकाल करके देता ही है और ये हमारे पुश्तैनी इन्वेस्टमेंट्स होते हैं, हमारे पास पुराने भी इन्वेस्टमेंट पड़े होते हैं और कुछ कुछ हम लोग ऐड करते जाते हैं। दोस्तों अगर मैं आप लोगों को अभी gold की बात करूं तो gold में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, जैसे कि gold में आप देखिए यहाँ पे करेक्ट हुआ है, यहाँ से करेक्ट होने के बाद से मार्केट में काफ़ी अच्छी खासी गिरावट आई है, जो कि इसका हाई लेवल जो बना है इकसठ हज़ार आठ सौ पैंतालीस का, 850 आप मान सकते हो। हम लोगों ने 60,450 का एक टारगेट लिया था मार्च के महीने में और वो टारगेट लगभग आ गया है और फिर उसके बाद से यहाँ पे करेक्शन आई है। और उस समय मैंने कहा था जब 60,450 गया था तो शॉर्ट्स वीडियो मैंने बताया था आप लोगों को कि अभी फ़िलहाल खरीदने के लिए नहीं है, इन्वेस्टमेंट पर्पस से अगर आप लोग देखते हैं तो अभी आप लोगों को वेट करना चाहिए जिससे कि आप लोगों को और अच्छी प्राइस मिल सके। तो अगर आप लोग अभी भी खरीदते हैं तो gold में मैं कहूँगा कि अभी फ़िलहाल ना खरीदो तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसमें अभी और गिरावट आ सकती है ऐसा लगता है, क्योंकि वीकली कैंडल जो है, ये वाली कैंडल अगर आप देखोगे ना तो इसमें काफ़ी गिरावट आई है और इस गिरावट की वजह से आप लोगों को परेशानी हो सकती है अगर आप लोग इस लेवल पे खरीद लेते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को फ्रेश खरीदारी करनी है तो ये वाला लेवल जाने दीजिएगा, तब जाकर के आप लोग एक लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट बना सकते हो। बट मैं कहूँगा कि जो लोग भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो फिलहाल अभी एक हफ्ते तक वेट कर लें। अगले हफ्ते आप देखिएगा किस तरीके का प्राइस एक्शन बन रहा है, फिर उसके बाद खरीदिएगा किस तरीके की ग्लोबल डिमांड आ रही है और सोने में क्या उछाल आ रहा है, उस हिसाब से फिर आप लोगों को समझ में आएगा कि हाँ gold का ये बॉटम बन चुका है और यहाँ से gold अच्छा खासा मूव करने वाला है। देखिए दोस्तों, gold को हम लोगों ने काफ़ी समय से ट्रैक किया है। ये एक ट्रेंड लाइन है, हम लोगों ने ड्रॉ करा था जो कि 2021 में ड्रॉ किया था और ये वाले से, और अभी तक ये ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले रहा है। 2022 में भी इसने 12 सितंबर को सपोर्ट लिया, फिर उसके बाद अभी ये इस ट्रेंड लाइन तक आ सकता है। बट हम क्या कह रहे हैं कि अगर आप लोगों को एज अ Trading पर्पज से देखना है तो Trading पर्पज में तो पूरी तरीके से gold शॉर्ट है। यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा करके आप लोग जा सकते हैं gold में। अगर आप लोगों को gold को ट्रेड करना है शॉर्ट पोजीशन के लिए तो सिंपली आप लोगों का यहाँ पे एक पोजीशन बन सकती है और फिर एक लंबे टारगेट आप लोगों को मिल सकते हैं जिसमें one is to three point five two का रिस्क रिवॉर्ड दिख रहा है। बट वही कहते हैं ना दोस्तों कि अगर आप लोग होल्ड कर सकते हो और ये टारगेट आप लोगों को मे बी आने वाले मंथ में देखने को मिले या फिर जुलाई के महीने में भी देखने को मिले। ये जो भी कैंडल पैटर्न आप लोग देख रहे हैं वीकली का है, ठीक है, मंथली का अलग कैंडल पैटर्न होगा। अगर हम लोग मंथली पे देखते हैं तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा इसको you know मूवमेंट देखने को मिल रही है। और ये वाली जो कैंडल है, रेड कैंडल, जो बड़ी कैंडल आप लोग देख रहे हैं पिछले महीने में जून में जो बंद हुई है, काफ़ी बड़ी कैंडल है दोस्तों। और ये थोड़ा सा परेशान कर सकता है आप लोगों को, क्योंकि इसकी वजह से आप लोगों को सोचने पे मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि ऑल टाइम हाई पे इस तरह की बड़ी कैंडल बनना एक प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। जैसे कि इस तरीके की करेक्शन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आप लोगों की सही पोजीशन पे। देखिए यहाँ पे ऑल टाइम हाई पे एक बड़ी कैंडल मंथली में बनी, फिर उसके बाद काफ़ी अच्छा खासा आप लोगों को मिला, फिर उसके बाद यहाँ भी एक काफ़ी अच्छा कैंडल बना हुआ है। अगर इसको नीचे की तरफ फॉलोअप आता है तो यहाँ तक आप लोगों को ये प्राइस आती हुई दिख सकती है और यहाँ तक यानी कि लगभग बावन हज़ार के आसपास, साढ़े बावन हज़ार के आसपास की प्राइस आप लोगों को दिख सकती है, बशर्ते दोस्तों कि यहाँ से ये सपोर्ट लेकर के वापस ना चला जाए। तो बेस्ट एंट्री आप लोगों की कहाँ बनती है, साढ़े पचपन हज़ार पे बनती है। हाँ, लेकिन जो लोग भी एक थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, मंथली इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा करेक्शन प्राइस मिल रहा है, वो यहाँ पे आकर के खरीदारी कर सकते हैं। बट मैं कहूँगा दोस्तों कि अगर आप लोगों को खरीदना है शादी वादी पर्पज से, तो अभी फिलहाल gold करेक्ट हुआ है, खरीद लो। आने वाले समय में भी महंगा हो जाए, क्योंकि आने वाले समय में लगन वगैरह स्टार्ट होंगी, कब से, नवंबर में स्टार्ट होंगी, तो वहाँ पे gold की डिमांड बढ़ सकती है। तो अगर आप लोगों को अभी ठीक ठाक प्राइस पे मिल रहा है तो आप लोग खरीद सकते हो gold, और you know short term के लिए जो लोग भी इससे फ़ायदा लेना चाहते हैं। बाकी मुझे लगता है कि थोड़ा सा प्राइस में करेक्शन और आ सकता है, और करेक्शन आने के बाद डेफिनेटली आप लोगों को अच्छी प्राइस पे देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप लोग डेली देखते हैं तो डेली में भी उतना अच्छा प्राइस एक्शन नहीं है, बट अगर हाँ लॉन्ग जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों का एक प्रॉपर स्टॉप लॉस होना चाहिए, जो कि यहाँ पर बनता है। और ये स्टॉप लॉस आप लोगों का सत्तावन हज़ार छः सौ चालीस पे होगा और टारगेट काफ़ी अच्छा आ सकता है। और ये टारगेट आप लोगों का लगभग वन इस टू फाइव का हो सकता है, जो कि ऑल टाइम हाई के आसपास का देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी फिलहाल खरीदने लायक नहीं है दोस्तों, इस जोन के ऊपर आता है तो आप लोगों के लिए Trading अपॉर्चुनिटी बनती है और मैं भी इसमें ट्रेड करूंगा, जो कि लेवल है अंठावन हज़ार नौ सौ के ऊपर अगर ट्रेड करता है, इसकी प्राइस आती है तो short-term के लिए इसमें खरीदारी हम कर सकते हैं और वन इस टू फाइव या फिर फोर के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो पे हम लोगों को काफ़ी अच्छा खासा पैसा बन सकता है short-term में। आप लोगों को क्या मानना है दोस्तों, अगर आप लोग gold में इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्या gold और आगे बढ़ सकता है या फिर यहाँ से काफ़ी अच्छा खासा करेक्शन हमें देखने को मिलेगा लगभग साढ़े पचपन हज़ार तक की प्राइस? दोस्तों मेरी बाइंग जो प्राइस है, long-term investment की जो प्राइस होगी वो पचपन हज़ार, साढ़े पचपन हज़ार होगी। यहाँ से मैं अपनी खरीदारी करना स्टार्ट करूंगा। ये एक रजिस्टेंस साबित हो सकता है, यहाँ से आप लोगों को शॉर्ट करने का भी मौका मिल सकता है। तो एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ हम लोग इसको शॉर्ट भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को शॉर्ट करना है तो आप लोग एक बार ज़रूर देखिए यहाँ से एक शॉर्ट करके, और ये एक स्टॉप लॉस रख सकते हैं और अच्छा खासा टारगेट यहाँ भी हमें देखने को मिल रहा है, जो कि वन इस टू लगभग फोर पॉइंट फाइव का है।
तो दोनों ही तरफ काफ़ी अच्छे रिस्क रिवॉर्ड है और यहाँ से काफ़ी अच्छी मूवमेंट आ सकती है आइदर साइड। आप लोगों को क्या मानना है नीचे कमेंट करिएगा। बाकी मुझे मेरे हिसाब से लगता है कि gold में भी थोड़ा और करेक्शन आएगा और अगर gold को ऊपर ऊपर की तरफ मूवमेंट करना है तो इसको लगभग साढ़े अट्ठावन हज़ार के ऊपर क्लोजिंग देनी होगी वीकली में या फिर डेली में, तब जाकर के हमें इसके ऑल टाइम हाई पे एक अच्छा खासा टारगेट देखने को मिल सकता है। चलिए दोस्तों, हम लोग अगले तीन महीने देखते हैं क्या होता है और अगले तीन महीने बाद हम लोग जरूर इसमें मिलेंगे, तो देखते हैं क्या होता है। बाकी ये वीडियो दूसरों तक जरूर पहुंचाइए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिए, इस तरह की वीडियोस आती रहेंगी और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। बाकी दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो, जय हिंद। और आप लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू gold पे जरूर नीचे रखिएगा, क्योंकि आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी फर्क पड़ता है मुझे। Thank you very much.